Hello everyone. So modulus function absolute value function वाले बेसिक की सीरीज में today will discuss about type four. Direct example लिया है मैंने। The example is y is equal to L N x mod x और फिर होल की मॉड। लॉग जब पढ़ाऊंगा तो मैं एल एन एक्स और लॉग एक्स का डिफरेंस बताऊंगा। फिलहाल हम ग्राफ को देखते हैं क्योंकि जिस चीज़ को हमने उठाया है उसको पहले फिनिश करने की कोशिश करते हैं। दैट्स वाई सबसे पहले एल एन एक्स का ग्राफ आप लोगों को दिख रहा होगा। मैंने बोला था फर्स्ट लेक्चर में ही जब ये सीरीज शुरू किया था कि हमेशा ग्राफिकल ट्रांसफॉर्मेशन को स्टेप बाय स्टेप करें तो वो इजी हो जाएगा। अगर आप स्टेप बाय स्टेप नहीं करेंगे तो टफनेस भी बढ़ेगी और थियोरेटिकल ऐसे क्वेश्चन को करना काफ़ी टफिकल हो जाता है। कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपको ग्राफ ही देता है ऐसे क्वेश्चंस में। So now the question is y is equal to L N x, x की मॉड एंड then whole की मॉड। तो स्टेप फर्स्ट में हमने क्या किया यहाँ पे कि normal y is equal to L N x का ग्राफ बना लिया है। This is the graph of y is equal to L N x. L N x is the natural log. Now step second देखिए यहाँ पे। स्टेप सेकंड में मैंने क्या किया है कि y is equal to L N x mod x का ग्राफ बनाया है। अब अगर याद हो तो जब x पे मॉड होता है, x पे मॉड होता है तो ग्राफ y axis के अबाउट सिमेट्रिक होता है। X पे mod the graph is symmetric about y axis. तो जो ग्राफ y axis के लेफ्ट साइड है, राइट साइड है, आई एम सॉरी, जो ग्राफ y, y axis के राइट साइड है वही ग्राफ y axis के लेफ्ट साइड बन जाएगा। याद है type second, I think type second था वो। अब this is the graph of y is equal to L N x mod x, लेकिन हमें ग्राफ किसका बनाना है, y is equal to L N x mod x फिर होल के mod. What is the property of mod? अगर पूरे की मॉड है इसका मतलब जो भी x axis के नीचे का पार्ट है, जो भी x axis के नीचे का पार्ट है उस पार्ट को क्या कर देगा वो, ऊपर शिफ्ट कर देगा, ऊपर ट्रांसफॉर्म कर देगा। ठीक है, सो ये वाला पार्ट कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा।
स्टेप्स को याद रखें। First step y is equal to L N x का ग्राफ। सेकेंड स्टेप सिर्फ x पे मोड लगाया, x पे मोड लगाया तो ग्राफ y एक्सिस के अबाउट सिमेट्रिक हो गया। And third step is the final step, पूरे की मोड लगा दिया, मतलब L N x mod x फिर होल की मोड। होल की मोड जैसे लगा एक्स एक्सिस के नीचे वाला पार्ट कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। आप खुद से ट्राई कर सकते हैं। You should try y is equal to mod of two minus mod x then whole की मोड। आप इसको एक बार ट्राई करें और कम्युनिटी सेक्शन में जो भी क्वेश्चन मैं पूछता हूँ कृपया हो सके आप उसे ट्राई करते रहें, क्योंकि वो JEE मेंस और एडवांस लेवल के क्वेश्चन ही होते हैं उसमें। So thanks for watching, thank you very much.